Hello everybody, CareerRide Hindi की इस बिजनेस आइडिया सीरीज में एक बार फिर आप सभी का स्वागत है। दोस्तों, अपने आज के इस वीडियो में जिस सेक्टर से रिलेटेड बिजनेस आइडियाज़ की हम बात करने जा रहे हैं, ये सेक्टर है ई कॉमर्स का। एक ऐसा सेक्टर जिससे कि ग्रो होते हुए पिछले दो चार सालों में हम सभी ने अपनी आंखों से देखा है और ये एक ऐसा सेक्टर है जिसमें कि ग्रोथ अभी स्टार्ट हुई है, यहाँ पर बहुत सारा काम अभी होना बाकी है। और ऐसा मैं इसलिए कह रही हूँ कि जिस तरह से हमारे देश में इंटरनेट का पेनिट्रेशन बढ़ रहा है, जिस तरह से स्मार्टफोन्स का पेनिट्रेशन बढ़ रहा है और जिस तरह से डिजिटल पेमेंट्स की सुविधा अवेलेबल हुई है, उस सभी चीज़ों ने इस सेक्टर को काफ़ी बड़े रूप में पुश दिया है। और ये एक ऐसा सेक्टर है जिसमें कि स्त्री हो या पुरुष, सभी लोग बराबर रूप में काम कर सकते हैं। लेकिन देखिए, मेरी बातें सुनने पर इनिशियली आपको ऐसा लगेगा कि हम ऑलरेडी बहुत सारे प्लेयर्स को इस मार्केट में देख रहे हैं, तो क्या वाकई में इस मार्केट में अभी भी ग्रोथ की कोई अपॉर्चुनिटी है? तो आपके सवाल के जवाब में मैं सिर्फ एक ही चीज़ आपसे कहूँगी और वो ये कहूँगी कि ये जो ग्रोथ आप देख रहे हैं ये शुरुआत है अभी, यहाँ पर बहुत कुछ होना अभी बाकी है, पिक्चर अभी बाकी है मेरे दोस्त। तो देखिए, यहाँ पर अगर आपको काम करना है तो जो काम करने के तरीके हैं वो बदलने वाले हैं। कुछ प्लेयर्स ने इनिशियली एंट्री ले ली है अमेजॉन जैसे लोगों ने, लेकिन अभी यहाँ पर हमारे और आपके जैसे लोगों के लिए बहुत सारी जगह बाकी है। और ऐसे में आप इस बिजनेस में क्या कर सकते हैं वो हम डिस्कस करेंगे अपने आज के इस वीडियो में। तो वीडियो को पूरी तरह से ज़रूर देखिएगा बिना किसी भी पार्ट को स्किप किए हुए। अब अगर आपसे थोड़े से स्टैटिस्टिक्स के साथ बात करूं तो देखिए, साल 2024 में एक्सपेक्टेड है कि हमारा जो E-Commerce Market होगा इंडिया का, ये लगभग एक 111 बिलियन डॉलर्स का मार्केट होगा। लेकिन साल 2026 तक यही एक अप्रॉक्सीमेटली 200 बिलियन डॉलर्स का मार्केट हो जाएगा। तो यहाँ पर ग्रोथ तो होनी है, लेकिन जो काम करने का तरीका है उसमें कुछ चेंजेस डेफिनेटली आएंगे। तो अब वो कौन से चेंजेस हैं और आप अपने आप को उसमें कैसे सेट कर सकते हैं वो देखने वाली बात है। अब देखिए, मैंने आपसे अभी थोड़ी सी देर पहले ही कहा था कि किस तरह से यहाँ पर हम सभी जानते हैं कि अमेजॉन जैसे जो जनरल स्टोर्स हैं जो कि सभी चीज़ें बेचते हैं वो ऑलरेडी मार्केट में हैं और उनके साथ कॉम्पीट कर पाना मेरे और आपके जैसे कॉमन लोगों के लिए बहुत डिफ़िकल्ट काम है, बिकॉज उनके रिसोर्सेज के साथ कॉम्पीट कर पाना वो हमारे लिए डिफ़िकल्ट है। लेकिन ऐसे में जैसे कि अगर आप जनरल मार्केट की अगर एक बात करें तो जिस तरह से एक हाइपर मार्केट की या सुपर मार्केट की मार्केट में जगह होती है, लेकिन उसी के साथ साथ कुछ स्पेशलाइज्ड बुटीक्स की भी जगह होती है। तो अगर आप इस तरह के कुछ स्पेशलाइज्ड बुटीक सब बना सकें, अगर स्पेशलाइज्ड स्टोर्स E-stores बना सकें, तो आपके लिए भी मार्केट में जगह बन सकती है। और अपने आज के इस वीडियो के लिए ऐसे ही एक नीश मार्केट को टारगेट करते हुए जो सबसे पहले स्टोर के बारे में मैं आपसे बात करने जा रही हूँ, ये आप E-store बना सकते हैं स्मार्ट होम प्रोडक्ट्स का। देखिए, ये जो स्मार्ट होम प्रोडक्ट्स होते हैं, ये आप जानते हैं कि किस तरह से हमारी लाइफ का एक इंपॉर्टेंट हिस्सा बनते जा रहे हैं, किस तरह से आर्टिफिशियल इंटेलिजेंस, आईओटी हमारी लाइफ में एक इंपॉर्टेंट रोल प्ले करती जा रही है। और ऐसे में बहुत सारे लोग होते हैं जो कि इस तरह के जो प्रोडक्ट्स होते हैं स्मार्ट होम प्रोडक्ट्स, उनको खरीदना चाहते हैं, ना सिर्फ कंफर्ट के लिए बल्कि सिक्योरिटी के लिए भी।
एक रिपोर्ट के हिसाब से साल 2026 तक ये जो स्मार्ट होम प्रोडक्ट्स का मार्केट है, ये अप्रॉक्सीमेटली साढ़े तेरह हज़ार मिलियन डॉलर्स का मार्केट होगा। और ऐसे में हम देखते हैं कि जो जनरल स्टोर्स होते हैं वो इस तरह के जो स्मार्ट होम प्रोडक्ट्स होते हैं उनको डेफिनेटली सेल करते हैं, लेकिन हम में से बहुत सारे लोग ऐसे होते हैं जिनको इन सभी प्रोडक्ट्स के बारे में नहीं पता होता है। बहुत सारे ऐसे छोटे-छोटे प्रोडक्ट्स भी होते हैं जो कि आपकी लाइफ में काफ़ी वैल्यू ऐड कर सकते हैं। तो अगर आप इस तरह का एक डेडिकेटेड E-store बनाते हैं, इस सेक्टर में अगर आप ई कॉमर्स में काम करते हैं, तो ये आपके लिए एक फ़ायदे का सौदा हो सकता है। अब यहाँ पर जो इम्पोर्टेंट चीज़ है वो आपको लगेगा कि भाई किस तरह से मैं लॉजिस्टिक्स को मैनेज करूँ, किस तरह से यहाँ पर इन्वेंट्री को मैनेज किया जाएगा, किस तरह से यहाँ पर स्टॉक्स को मैनेज किया जाएगा, बड़ा डॉन्टिंग काम आपको लगेगा। तो इनिशियली आप इसको एक ड्रॉप शिपिंग मॉडल के अंदर स्टार्ट कर सकते हैं, जिसमें कि आप किसी तरह का कोई जो स्टॉक है उसको आप अपने पास मेंटेन मत कीजिए, आप कुछ सप्लायर्स के साथ कांटेक्ट कर लीजिए और जैसे आपके पास ऑर्डर्स आए वैसे ही आप सप्लायर्स के थ्रू डिलीवरीज करवा दीजिए। तो अगर इसको इस तरह का स्टोर आप सेटअप कर सकते हैं और इसके बारे में आप सोच सकते हैं तो ये डेफिनेटली एक सेक्टर है जिसमें कि काम किया जा सकता है, जो कि एक फ़ायदे का सौदा हो सकता है। अब अपने इस ई कॉमर्स के बिजनेस में जिस अगले नीश मार्केट को टारगेट करने के बारे में आप सोच सकते हैं, ये हो सकता है पेट से जुड़ा हुआ, यानी कि पालतू पशुओं से जुड़ा हुआ। तो देखिए, हम सभी लोग जानते हैं कि किस तरह से आज के ज़माने में अगर एक पेट हमारे घर में हो तो वो हमारी फैमिली का हिस्सा हो जाता है और अपनी बढ़ती हुई डिस्पोजेबल इनकम के साथ आजकल लोग अपने पेट्स के ऊपर भी काफ़ी दिल खोल कर खर्चा करते हैं। ऐसे में आप यहाँ पर दो तरह के स्टोर्स बना सकते हैं। पहला स्टोर जो आपका हो सकता है वो हो सकता है पेट्स फूड से जुड़ा हुआ, और जो दूसरा स्टोर हो सकता है वो हो सकता है पेट्स एक्सेसरीज से जुड़ा हुआ। जो आपका पेट्स फूड वाला स्टोर है ये आपका एक लोकल स्टोर भी हो सकता है जिसमें कि आप लोकल मार्केट को टारगेट कर रहे हैं, बिकॉज यहाँ पर बहुत सारे फूड आइटम्स ऐसे हो सकते हैं जो कि आपको फ्रेश बना करके डिलीवर करने होंगे। और जो पेट्स एक्सेसरीज का मार्केट है ये आप एक नेशनल लेवल पे भी स्टोर को टारगेट कर सकते हैं। तो सबसे पहले आपसे बात करती हूँ पेट्स फूड स्टोर के बारे में। तो देखिए, हम सभी लोग जानते हैं कि किस तरह से अपनी हेल्थ के साथ-साथ लोग अपने पेट्स की हेल्थ के लिए भी आजकल कॉन्शियस हैं। और ऐसे में अगर आप कोई ऐसी बेकरी बना सकते हैं जिसमें कि आप हेल्दी पेट्स कुकीज़ बनाएं, हेल्दी केक्स बनाएं अपने पेट्स के लिए, तो इस तरह की चीज़ें बनाकर आप ऑनलाइन सेल भी कर सकते हैं। अब यहाँ पर आपको ध्यान जो रखना होगा वो ध्यान ये रखना होगा कि आपके प्रोडक्ट्स को आप कैसे ज़्यादा से ज़्यादा हेल्दी रखें और कितनी वैरायटी आप बना सकते हैं, कितने तरह के पेट्स को आप टारगेट कर सकते हैं। तो इस तरह का एक स्टोर जो होता है वो आपके लिए काफ़ी एक फ़ायदे का सौदा हो सकता है।
अब ये जो पर्टिकुलर स्टोर है ये आपका सब्सक्रिप्शन मॉडल बेसिस पे काम कर सकता है। सब्सक्रिप्शन मॉडल का मतलब ये होता है कि मान लीजिए आपको आ, किसी ने अगर आपसे एक बार ऑर्डर प्लेस किया तो वो आपसे एक सब्सक्रिप्शन ले लें, मतलब कि आप हर पंद्रह दिन के बाद में या हर एक महीने के बाद में उनको एक हैम्पर डिलीवर कर देंगे और उसके लिए वो आपको पे कर देंगे। बिकॉज देखिए ये जो सब्सक्रिप्शन मॉडल होता है इसका फ़ायदा ये होता है कि जो कस्टमर होता है, किसी नए कस्टमर को जो है एक्वायर करना होता है वो काफ़ी डिफिकल्ट टास्क होता है, लेकिन किसी एग्जिस्टिंग कस्टमर को जिसको कि आपके प्रोडक्ट्स की क्वालिटी एक बार पसंद आ जाए उसको रिटेन करना ज़्यादा ईजी होता है। तो इस तरह के बिज़नेस को आप सब्सक्रिप्शन मॉडल बेसिस पर करने के बारे में सोच सकते हैं। इसी तरह से हम सभी जानते हैं कि जिन लोगों के पास पेट्स होते हैं वो उनके लिए एक्सेसरीज पर भी काफ़ी अच्छी तरह से स्पेंड करते हैं। फिर चाहे वो उनके लिए हैट्स हों, स्वेटर्स हों, नाइस स्कार्व्स हों या लीशेस हों, और भी बहुत सारे टॉयज़ होते हैं जिसके ऊपर लोग स्पेंड करते हैं अपने पेट्स के लिए। तो अगर इस तरह का एक स्टोर आप बना सकते हैं जिसमें कि आप वैरायटी ऑफ पेट्स के लिए इस तरह की एक्सेसरीज सेल कर सकते हैं, तो ये भी एक काम है जिसको कि आप कर सकते हैं टारगेटेड बेसिस पर। इस तरह के स्टोर्स को प्रमोट करने के लिए आप इनिशियली सोशल मीडिया का सहारा ले सकते हैं, आप एसईओ का सहारा ले सकते हैं, आप इन्फ्लुएंसर मार्केटिंग का सहारा ले सकते हैं। तो ये सभी चीज़ें करके ये एक नीश स्टोर्स हैं जो कि आप बनाने के बारे में सोच सकते हैं और ई कॉमर्स का बिजनेस करने के बारे में सोच सकते हैं। अब जिस तीसरे ई कॉमर्स स्टोर के बारे में मैं आपसे बात करने जा रही हूँ उसको सुनने के बाद में आपको सबसे पहले ये लगेगा कि क्या वाकई में यहाँ पर स्कोप अभी बाकी है, यहाँ पर वाकई में काम किया जा सकता है। तो जी हाँ, इस मार्केट में भी अभी भी काम किया जा सकता है, यहाँ पर भी स्कोप है, लेकिन हमें वही बात है, टारगेट करना होगा कोई नीश मार्केट। और ये जो स्टोर हमारा हो सकता है ये हो सकता है फैशन एंड ज्वेलरी से रिलेटेड। अब देखिए जैसे ही हम फैशन और ज्वेलरी की बात करेंगे आपके दिमाग में बहुत सारे जो बहुत पॉपुलर स्टोर्स हैं उनके पिक्चर्स आएंगे, लेकिन हम उनसे कॉम्पीट करने के बारे में तो सोच भी नहीं रहे हैं, हम किसी नीश मार्केट के बारे में यहाँ पर सोच रहे हैं। अब अगर मैं आपसे फैशन की बात करूँ तो और आप किसी नीश मार्केट को टारगेट करना चाहें तो आप टारगेट कर सकते हैं, जैसे कि अगर आपके आपके पास कुछ क्रॉशेट के वार्मर्स हैं तो उनके बारे में आप एक स्टोर बना सकते हैं उनसे रिलेटेड, या अगर आप स्पोर्ट्स वेयर स्पेशली बनाते हैं या अगर आप इस तरह का बिजनेस कर सकते हैं तो उससे रिलेटेड स्टोर के बारे में आप सोच सकते हैं। या अगर मैं स्पेसिफिकली अब ज्वेलरी की बात करूँ तो for example mother of pearl की अगर आप ज्वेलरी बनाते हैं तो आपका जो स्टोर है कुछ उसका एक स्पेसिफिक प्रपोजिशन होना चाहिए, कोई एक उसकी खासियत होनी चाहिए, उसके लिए आप स्टोर बनाइए, तब ये स्टोर जाकर के आपके काफ़ी आपको अच्छा बिजनेस दे सकते हैं। अब अपने आज के इस वीडियो के लिए जिस चौथे बिजनेस आइडिया की या ई स्टोर की मैं आपसे बात करने जा रही हूँ, ये हो सकता है food kits for toddlers and young children. देखिए हम सभी लोग जानते हैं कि हमारे समाज में बहुत सारी यंग मदर्स होती हैं जो कि वर्किंग भी होती हैं, लेकिन ये सभी मदर्स चाहती हैं कि उनके बच्चे जो हैं वो हेल्दी खाना ही खाएं, लेकिन उनके साथ प्रॉब्लम ये होती है कि उस खाने को बनाने के लिए बहुत सी बार उनके पास समय नहीं होता है। ऐसे में अगर अपने प्रोडक्ट्स और सर्विसेज के साथ में आप उनको मदद दे सकते हैं तो डेफिनेटली ये जो मदर्स हैं वो आपके प्रोडक्ट्स को खरीदने में भी इंटरेस्टेड होंगी। अब इस तरह के जो हेल्दी फूड किट्स हैं उनको आप बना करके सब्सक्रिप्शन मॉडल बेसिस पर इन मदर्स को सेल कर सकते हैं। यहाँ पर आपको ध्यान ये रखना होगा कि जो भी फूड किट्स आप बनाएंगे ये आपके हेल्दी होने चाहिए, इसमें कोई प्रिजर्वेटिव्स नहीं होने चाहिए, ये एलर्जन फ्री होने चाहिए और आपको एक सेफ एनवायरनमेंट में इनको डिलीवर करना होगा, यानी कि डिलीवरी के दौरान ये ख़राब नहीं होने चाहिए। इन किट्स को लेकर के, ये जो थ्री मील्स के किट हैं, पर डे आप थ्री मील्स के किट्स बना सकते हैं। इन किट्स को लेकर के मदर्स अपने फ्रिज में स्टोर कर सकती हैं और जब भी बच्चों को उनको खाना देना हो वो उनको दे सकती हैं। इस तरह के किट्स को आप मे बी वीक में एक बार या दो बार सब्सक्रिप्शन बेसिस पर इन मदर्स को डिलीवर कर सकते हैं। एक काफ़ी पॉपुलर होता हुआ बिजनेस है विदेशों में, लेकिन हमारे देश में अभी थोड़ा सा स्लो है। आप समय के साथ में इस बिजनेस को भी करने के बारे में सोच सकते हैं। और अपने आज के इस वीडियो के लिए जिस पांचवें नीश मार्केट के बारे में मैं आपसे बात करने जा रही हूँ, ये हो सकता है healthy foods for expecting and new moms. देखिए, हम सभी लोग आज के ज़माने में न्यूक्लियर फैमिलीज़ में रहते हैं और ऐसे में जो ये नई माँ होती है या जो बनने वाली माँ होती है उसकी हेल्थ का ध्यान रखने के लिए फैमिली में बहुत ज़्यादा लोग नहीं होते, लेकिन उसको काफ़ी केयर की ज़रूरत होती है। और हमारा देश एक ऐसा देश है जिसमें कि हर स्टेट में कोई ना कोई ऐसी रेसिपीज़ हैं जो कि इस नई माँ के हेल्थ को इम्प्रूव करने के लिए बनाई जाती हैं। अगर इन एज ओल्ड रेसिपीज़ को आप बना करके और ऑनलाइन सेल कर सकते हैं तो ये जो न्यू मॉम है या ये जो एक्सपेक्टिंग मॉम है, जो जिसको ये रेसिपीज़ नहीं पता है, वो ऑनलाइन उनको ऑर्डर कर सकती है और अपनी हेल्थ के ऊपर इन्वेस्ट कर सकती है। तो ये भी एक ऐसा नीश मार्केट है जिसे क्यों, बिकॉज अभी तक देखिए क्या हुआ है कि ये जो एक्सपेक्टिंग एंड न्यू मॉम्स वाला मार्केट है, इसमें फैशन में तो वो काफ़ी बड़े रूप में काम हुआ है, लेकिन आप अगर हेल्थ पॉइंट ऑफ व्यू से देखेंगे तो वो इस सेक्टर की एक काफ़ी बड़ी रिक्वायरमेंट है। अगर उसको आप पूरा कर सकते हैं तो आप अपने लिए एक अच्छा बिजनेस बना सकते हैं। अब ये सारी बातें सुनने के बाद में आप में से काफ़ी सारे लोग होंगे जो कि इस तरह के बिजनेसेस में इंटरेस्टेड भी होंगे, लेकिन आपके मन में जो सवाल आएगा वो ये आएगा कि भाई आखिर इस तरह के ई स्टोर्स को सेटअप करना कितना ईजी है, कितना डिफ़िकल्ट है, कितना खर्चा आएगा। तो देखिए, मार्केट में काफ़ी सारे ऐसे ई कॉमर्स प्लेटफॉर्म्स हैं जिनको कि यूज़ करके आप इस तरह के स्टोर्स को सेटअप कर सकते हैं। इनमें से बहुत सारे जो प्लेटफॉर्म्स होते हैं, जो प्रोडक्ट्स होते हैं, वो ओपन सोर्स प्रोडक्ट्स होते हैं, यानी कि उनको बहुत ईजीली और बहुत कम खर्चे के साथ में आप सेटअप भी कर सकते हैं। तो अगर आप लोग चाहेंगे तो इस तरह के कुछ ऑप्शंस के बारे में मैं आपके लिए वीडियोस बनाने की कोशिश कर सकती हूँ। नीचे कमेंट्स बॉक्स में लिखकर मुझे बताइएगा कि आप लोगों को किस तरह के वीडियोस ई कॉमर्स से रिलेटेड अब चाहिए, जो कि मैं आपको बनाकर दे सकती हूँ। अगर आज का ये वीडियो आप लोगों को पसंद आया है तो इसको लाइक ज़रूर कीजिएगा और अपने दोस्तों के साथ शेयर करना बिल्कुल मत भूलिएगा। और अगर इसी तरह के बिजनेस आइडियाज़ देखते रहना चाहते हैं तो मेरे चैनल को ज़रूर सब्सक्राइब कर लीजिएगा, बिकॉज मैं इस तरह के वीडियोस लेकर आती ही रहूँगी जो कि बढ़ा सकें हम सभी के कमाई के ज़रियों को। जल्दी ही मिलूंगी एक नई वीडियो के साथ, तब तक के लिए नमस्कार।